नमस्त का दोस्तों, जैसा के हमारी अगली वीडियो में आपने देखा है, इनपुट के बारे में समझाया है, हम अपने दूसरी वीडियो में आटपुट के बारे में समझाने जा रहे हैं, हमारी वीडियो को आप ध्यान पूर्वक देखिए और समझिए, आटपुट क्या है और उसके उपकड कम्पूटर में जो आप इन्पूट यानि की माउस और कीबोड द्वारा जो इन्पूट देकर डाटा तयार कर रहे हैं और उस डाटे को उस डेटा को हम लैप्टॉप या कम्पूटर की डिस्पिली में देख रहे हैं वो डिजिटल आउटपूट हो गया और जो डोकुमेंट हमने तयार किया है कोई फोटोग्राफ तयार किया है उसे प्रेंटर पर जब प्रेंट करते हैं हाड कॉपी निकालते हैं वो प्रेंटर से प्रेंट निकली हुई वो भी आउटपूट के अंतरगत आती है आप जो मल्टी मीडिया से कार कर रहे हैं जैसे आप गाना तयार कर रहे हैं गाने के मिक्सिंग कर रहे हैं उस गाने को स्पीकर से सुन रहे हैं वो भी आटपुट के अंतरगत आती है जो आटपुट के बारे में बरतमान में यूज किये जाते हैं प्रोडेक्ट उसके बारे में हमने सरन तरीका से समझाया डिस्पिले प्रेंटर और बॉक्स यह आपके मुख आटपुट के इंदर विंदू है इस से और भी आटपुट के के इंदर है जो के आप प्रेंटर भी समझ सकते हैं प्रेंटर भी आपका आटपुट है जब आटपुट आप प्रेंटर का कार करता है लेकिन वह ग्राफिक्स सही निकालता है प्रेंटर तो यह थी हमारी छोटी जानकारी उमिद करते हैं मेरी वीडियो आपको समझाई होगी यद मेरी वीडियो आपको समझाई हो तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने मित्रों के साथ सेयर करें हम को दीजिए इजाज़त नमस्कार अगली वीडियो के साथ पर मिलेंगे धन्वाद